नमस्कार शिक्षार्थियों, आज हम डिज़ाइन अनुप्रयोग एवं सतत विकास खंड के अंतर्गत एर्गोनॉमिक्स अथवा श्रम दक्षता शास्त्र के बारे में चर्चा करेंगे। आंतरिक सज्जा में फर्नीचरों का बड़ा महत्व है, क्योंकि बिना फर्नीचरों के हम किसी भी आंतरिक सज्जा की कल्पना भी नहीं कर सकते। जैसे विश्राम करने के लिए चारपाई, इसी तरह लिखने पढ़ने के लिए टेबल, मेज व कुर्सी की हमें आवश्यकता पड़ती है। मानव संरचना के अनुरूप पूरे विश्व में एक स्टैंडर्ड साइज़ के फर्नीचर को आंतरिक सज्जा हेतु अपनाया गया है, जो हमारी शारीरिक बनावट हेतु कुर्सी, मेज व चारपाई के डिज़ाइन से हमें आराम मिलता है। हम आंतरिक सज्जा में जो अपने काम करने के क्षेत्र को आराम व सुविधाजनक बनाने में श्रम दक्षता की मदद लेते हैं। एर्गोनॉमिक्स का उद्देश्य किसी व्यक्ति के शरीर के आकार, शक्ति, कौशल, गति, संवेदी क्षमताओं तथा दृष्टिकोण सहित मानवीय क्षमताओं और सीमाओं को कार्य क्षेत्र के डिज़ाइन में लाकर कार्य क्षेत्र को सुरक्षित, आरामदायक और उत्पादक बनाना है। जब हम श्रम दक्षता की बात करते हैं, श्रम दक्षता शब्द का शाब्दिक अर्थ हमारे दैनिक जीवन की कार्य प्रणाली को बेहतर एवं आसान बनाना है। हम जिस स्थान पर निवास करते हैं अथवा कार्य करते हैं, उस स्थान पर हमें कोई भी कार्य करते समय सुविधा होनी चाहिए तथा हमें अधिक कार्य करने से भी थकावट महसूस न हो, हमारी कार्य प्रणाली आरामदायक हो, जिससे हमारी शारीरिक बनावट के अनुसार कार्य करने पर कोई अड़चन या रुकावट ना हो। यही एर्गोनॉमिक्स अथवा श्रम दक्षता शास्त्र का मूल उद्देश्य है। कार्यस्थल एवं एर्गोनॉमिक्स सेफ़ वर्क ऑस्ट्रेलिया के अनुसार काम से संबंधित चोटों और बीमारियों की कुल आर्थिक लागत 60 बिलियन डॉलर है। हाल की शोध से पता पता चला है कि पीठ के पिछले हिस्से में दर्द दुनिया की सबसे आम कार्य संबंधित समस्या है, जो कार्यालय अथवा निर्माण स्थलों के कर्मचारियों और सबसे अधिक कृषि से संबंधित कार्य में लगे हुए व्यक्ति को प्रभावित करती है। आंतरिक सज्जा में प्रयोग होने वाले फर्नीचर एवं स्थान को कमरे की नाप के अनुसार डिज़ाइन करना तथा फर्नीचर की नाप हमारे शरीर की बनावट के अनुरूप डिज़ाइन करना ही श्रम दक्षता है, जिससे आंतरिक सज्जा द्वारा कार्य क्षेत्र को बेहतर अभिकल्प डिज़ाइन किया जा सके। अब हम एर्गोनॉमिक्स, श्रम दक्षता और आंतरिक सज्जा के बारे में बातचीत करेंगे। श्रम दक्षता का आंतरिक सज्जा में बड़ा महत्व है। श्रम दक्षता आंतरिक सज्जा में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, क्योंकि आंतरिक सज्जा में फर्नीचर की अहम भूमिका होती है। श्रम दक्षता शब्द का शाब्दिक अर्थ हमारे दैनिक जीवन की कार्य प्रणाली को बेहतर एवं आसान बनाना है। हम बिना किसी फर्नीचर के कमरे की सज्जा एवं श्रम दक्षता की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। फर्नीचर का चयन उनकी बनावट एवं उचित नाप द्वारा ही किया जाता है।
तथा सभी घरों एवं ऑफिसों के कमरे में, कमरे की नाप के अनुसार फर्नीचर का चयन किया जाता है। अच्छे व सुंदर फर्नीचर किसी भी घर की आंतरिक सज्जा को बढ़ावा देते हैं तथा साथ में श्रम दक्षता के नियमों द्वारा हमें आराम भी मिलता है। कमरे के नाप के अनुसार बने फर्नीचर में हमें बड़ी सुविधा मिलती है, जो बहुत ज़रूरी है। आर्किटेक्ट और इंटीरियर डिजाइनरों ने हमारी आवश्यकता के अनुरूप विभिन्न प्रकार के फर्नीचर का डिज़ाइन किया है। हम भी अपनी आवश्यकताओं के अनुसार फर्नीचर डिज़ाइन कर सकते हैं। अब हम श्रम दक्षता जोखिम कारक के बारे में बातचीत करेंगे, जो कि निम्नवत है। उच्च कार्य पुनरावृत्ति, दृढ़ परिश्रम, दोहराए जाने वाले निरंतर गलत मुद्राएँ। उच्च कार्य पुनरावृत्ति का से मतलब है कई कार्य और चक्र प्रकृति में दोहराए जाते हैं और ऐसा अक्सर प्रत्येक घंटे अथवा प्रत्येक दिन के लिए मिलने वाले लक्ष्य और कार्य के कारण होता है। उच्च कार्य पुनरावृत्ति जब अन्य जोखिम कारकों जैसे कि दृढ़ परिश्रम अथवा खराब मुद्राओं के साथ मिल जाते हैं तो ये पेशियों एवं हड्डियों की परेशानी का कारण बनाते हैं। यदि चक्र का समय 30 सेकंड या उससे कम है तो कार्य को अत्यधिक दोहराव माना जाता है। दृढ़ परिश्रम कई कार्य को मानव शरीर के दृढ़ परिश्रम की आवश्यकता होती है। दृढ़ परिश्रम के कारण स्नायु का कार्य बढ़ता है, जिससे संबंधित थकान बढ़ जाती है, जिससे पेशियों एवं हड्डियों में परेशानी होती है। दोहराए जाने वाले गलत मुद्राएँ। अजीब मुद्राएँ जोड़ों पर अत्यधिक बल डालती हैं और प्रभावित संयुक्त के आसपास की मांसपेशियों और टेंडन्स को अधिभारित करती हैं। शरीर के जोड़ सबसे अधिक कुशल होते हैं जब वे संयुक्त की मध्य सीमा गति के सबसे करीब होते हैं। कार्य गतिविधि और एर्गोनॉमिक्स से संबंधित जोखिम कारक पेशी एवं हड्डियों संबंधित थकान और रिकवरी के बीच संतुलन बनाए रखना और अधिक कठिन बना सकते हैं और इस संभावना को बढ़ा भी सकते हैं। श्रम दक्षता शास्त्र का आवास एवं कार्यस्थल से संबंध है। मनुष्य को रहन सहन के लिए उपयुक्त कार्य क्षेत्र की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि रोज़मर्रा की आवश्यकता एवं कार्य प्रणाली में उसे बहुत से कार्य करने पड़ते हैं। घर, ऑफ़िस या किसी संस्थान में मनुष्य को अधिक से अधिक समय बिताना पड़ता है तथा वह अपनी दैनिक आवश्यकताओं से जुड़ा रहता है। श्रम दक्षता के उपयोगी नियमों एवं प्रणाली को अपनाकर मनुष्य के वे सभी कार्य संभव हो पाते हैं जिन्हें वह अपने जीवन में उपयोग कर उस कार्य को सुविधाजनक कर पाता है। दैनिक जीवन में उपयोग आने वाले विभिन्न फर्नीचर को श्रम दक्षता प्रणाली के अनुरूप डिज़ाइन कर अधिकतम उपयोगी बनाया जा सकता है। इसके साथ ही साथ मनुष्य के जीवन में उसका कार्य क्षेत्र बहुत महत्वपूर्ण होता है।
जिस जगह भी मनुष्य रहता है तथा कार्य करता है, उस स्थान को मनुष्य की आवश्यकताओं तथा उचित स्थान व्यवस्था द्वारा ही अधि अभिकल्प किया जा सकता है। तभी श्रम दक्षता को आंतरिक सज्जा में उपयोग कर आंतरिक सज्जा द्वारा कार्य क्षेत्र को उत्तम एवं सटीक डिज़ाइन का बनाया जा सकता है। अगर हमने किसी स्थान पर एर्गोनॉमिक्स के नियमों का प्रयोग नहीं किया है तो इस स्थान पर हम उचित उपयोग नहीं कर पाएँगे तथा हमारा कार्य क्षेत्र ठीक प्रकार से डिज़ाइन भी नहीं हो पाता है। कार्यस्थल में एर्गोनॉमिक्स का उपयोग करके हमें कई लाभ हैं जो कि निम्नवत हैं। एर्गोनॉमिक्स लागत को कम करता है। इसका अर्थ है कि एर्गोनॉमिक्स जोखिम कारकों को व्यवस्थित रूप से कम करके उसकी लागत को कम करता है। एर्गोनॉमिक्स उत्पादकता में सुधार लाता है। सबसे अच्छा एर्गोनॉमिक समाधान अक्सर उत्पादकता में सुधार करेगा। अच्छी मुद्रा, कम परिश्रम, कम गति और बेहतर ऊंचाइयों और पहुँच के लिए अनुमति देने के लिए नौकरी डिज़ाइन करके कार्य केंद्र अधिक कुशल हो जाता है। एर्गोनॉमिक्स गुणवत्ता में सुधार करता है। एर्गोनॉमिक्स निराश और थके हुए श्रमिकों की ओर जाता है, जो अपना सर्वश्रेष्ठ काम नहीं करते। जब नौकरी का काम बहुत अधिक शारीरिक रूप से कर लगाने वाला होता है तो वे अपनी नौकरी का प्रदर्शन नहीं कर पाते। एर्गोनॉमिक्स कर्मचारी की व्यवस्था में सुधार करता है। कर्मचारी तब ध्यान देते हैं जब कंपनी उनके स्वास्थ्य और सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए अपने सर्वोत्तम प्रयास कर रही होती है। यदि कोई कर्मचारी अपने कार्य दिवस के दौरान थकान और असुविधा अनुभव नहीं करता तो यह टर्नओवर को बढ़ा सकता है और अनुपस्थिति को कम कर सकता है, मनोबल में सुधार कर सकता है और भागीदारी को बढ़ा सकता है। एर्गोनॉमिक्स एक बेहतर सुरक्षा संस्कृति बनाता है। एर्गोनॉमिक्स एक मुख्य मूल्य के रूप में अपनी कंपनी की सुरक्षा और स्वास्थ्य के प्रति प्रतिबद्धता को दर्शाता है। अब हम बात करते हैं कि एर्गोनॉमिक्स की आवश्यकता हमें कहाँ होती है। आंतरिक साज सज्जा में, आंतरिक साज सज्जा में मनुष्य के जीवन में अति आवश्यक है, क्योंकि मनुष्य को बेहतर जीवन में आंतरिक सज्जा का बड़ा योगदान है। व्यवस्थित जीवन हम अपने घर या कार्यालय में जिन उचित स्थान में उचित वस्तु को रखते हैं तो हमारे जीवन में कार्यशैली में अथवा कार्यक्षेत्र में बहुत बदलाव आता है। स्थान में श्रम दक्षता की आवश्यकता। आंतरिक सज्जा के प्रत्येक स्थान में श्रम दक्षता की आवश्यकता पड़ती है। किसी भी स्थान में उस स्थान की नाप के अनुरूप ही कार्य क्षेत्र डिज़ाइन करना होता है। ऐसे स्थान विभाजन एवं सही नाप के फर्नीचरों का अभिकल्प भी श्रम दक्षता के अनुरूप किया जाता है। मानव के शारीरिक बनावट हेतु श्रम दक्षता। मानव के शारीरिक बनावट के अनुरूप ही श्रम दक्षता लिया जाता है। मनुष्य की शारीरिक लंबाई के हिसाब से ही फर्नीचरों का निर्माण किया जाता है। सामान्यतः एक व्यक्ति की औसत ऊंचाई पाँच फुट आठ इंच से लेकर पाँच फुट ग्यारह इंच तथा छः फीट तक होती है। मनुष्य की औसत ऊंचाई के अनुसार संसार के सभी आर्किटेक्ट एवं फर्नीचर डिजाइनरों ने मनुष्य की आवश्यकता के अनुसार विभिन्न प्रकार के फर्नीचर डिज़ाइन किए हैं, जो कि अत्यधिक उपयोगी हैं। श्रम दक्षता शास्त्र का महत्व। श्रम दक्षता शास्त्र में हम मनुष्य के शारीरिक आवश्यकताओं का अध्ययन कर उसके अनुरूप कोई फर्नीचर भी बना सकते हैं, ताकि उस मनुष्य को आराम मिल सके। आजकल हाईटेक इंजीनियरिंग डिज़ाइनिंग में अति आधुनिक तकनीकी का प्रयोग कर तथा नए तरीके के बनी मशीन एवं पुर्जों से तथा नए पदार्थों द्वारा मनुष्य की आवश्यकताओं के अनुरूप फर्नीचर का निर्माण किया जा सकता है तथा श्रम दक्षता के अनुसार किसी भी कार्य हेतु हाईटेक फर्नीचर का निर्माण किया जा सकता है, जिससे हमारा जीवन अत्यंत सुविधाजनक बन सके। श्रम दक्षता आजकल के युग में एक अनिवार्य उपलब्धि है। अभी तक हमने जो भी एर्गोनॉमिक्स या श्रम दक्षता शास्त्र के बारे में पढ़ा, उससे यह निष्कर्ष निकलता है कि एर्गोनॉमिक्स कार्य करने की स्थिति और प्रदर्शन किए गए कार्य को बेहतर बनाने के उद्देश्य से काम पर लोगों को व्यवस्थित अध्ययन में जोर देता है। जोर प्रोसेसिंग और विश्वसनीय साक्ष्य प्राप्त करने पर है, जिस पर विशिष्ट परिस्थितियों में बदलाव के लिए अनुशंसा को आधार बनाया जाए और अधिक सामान्य सिद्धांतों, अवधारणाओं, दिशा निर्देशों और प्रक्रियाओं को विकसित करने के लिए जो एर्गोनॉमिक्स से उपलब्ध लगातार विकासशील विशेषज्ञता में योगदान करेंगे। धन्यवाद।